नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभियंत, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल farming india में। दोस्तों, डेयरी फार्म के बिजनेस को प्रॉफिटेबल तभी बनाया जा सकता है जब हमारे पशु स्वस्थ रहें और दुग्ध उत्पादन पर निरंतर लगे रहें और समय से ज्ञापन हो जाएं और साल में एक बच्चा दे दें। यह तभी संभव है जब हमारे पशु स्वस्थ रहेंगे। दोस्तों, आज हम आपको आपके पशु को स्वस्थ रखने के लिए तीन देसी तरीके बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम अपने चैनल पर खेती किसानी और पशुपालन की वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं गुड़ के बारे में। गुड़ को प्राकृतिक शुगर बोला जाता है, इसे आयुर्वेद में अमृत कहा गया है। गुड़ के इतने लाभ हैं कि बहुत ज़्यादा इसमें विभिन्न प्रकार के खनिज मिश्रण पाए जाते हैं। इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन जैसे खनिज तत्व पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से डाइजेशन सिस्टम भी बहुत बढ़िया इम्प्रूव होता है। दोस्तों, गुड़ की तासीर गर्मी होती है। यदि सर्दियों में प्रतिदिन आप इसे कम से कम 100 ग्राम अपने पशुओं को खिलाते हैं तो इससे आपके पशु को ठंड नहीं लगती है। और यदि आप इसे पानी में घोलकर खिलाएं तो इसकी तासीर ठंडी हो जाती है। यह शरबत के रूप में बन जाता है। इसको आपको अपने पशुओं को गर्मियों में खिलाना है। इससे आपके पशु में बहुत ही गजब का अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा और उसका स्वास्थ्य भी बहुत ही बेहतर रहेगा। गुड़ एक ऐसी चीज़ है, जब आपका पशु बच्चा दे उसके बाद लगभग 500 ग्राम गुड़ को दलिया में मिलाकर आप अपने पशु को खिलाएं। इससे पशु को नेचुरल तौर पर शक्ति प्रदान करता है गुड़। और दोस्तों, बात करते हैं अब चूने के बारे में। जब पशु अधिक दूध देता है या फिर वह अपना बच्चा देता है तब उसके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिससे उसे मिल्क फीवर की बीमारी हो जाती है और कई ऐसी बीमारी हैं जो उसे हो जाती हैं। यदि हम अपने पशु को एक मटर के दाने जितने चूने की गोली पानी में घोलकर पिलाएं तो इससे उसके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी और वह स्वस्थ बना रहेगा और उसकी हड्डियां मजबूत होगी और वह अपने दुग्ध उत्पादन से भी बढ़ेगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे सेंधा नमक के बारे में। सेंधा नमक को इंग्लिश में रॉक साल्ट बोलते हैं। यह पत्थर की तरह आता है और लगभग 12 से लेकर 18 रुपये किलो के बीच में आता है। इसे आप अपने पशुओं की नांद खुरली में रख दीजिए। पशु इसे बहुत ही चाव से चाटते हैं और इसमें विभिन्न प्रकार के खनिज मिश्रण पाए जाते हैं जो सीधे तौर पर आपके पशु को मिल जाते हैं। और नमक खाने से आपके पशु का डाइजेशन सिस्टम भी बहुत बढ़िया होता है। इससे आपके पशु को खुलकर प्यास लगेगी और वह अधिक से अधिक पानी पिएगा, जिससे आपका पशु स्वस्थ रहेगा और उसे खनिज मिश्रण भी सीधे तौर पर मिल जाएंगे। इसलिए आप अपने पशु को लिए सेंधा नमक उसकी नांद खुरली में ज़रूर देखें। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।